हेलो दोस्तों, welcome to study with smartness. I hope कि आप जहां भी होंगे सेफ एंड सुरक्षित होंगे। तो दोस्तों यदि बात की जाए इस वीडियो में हम क्या पढ़ेंगे, तो आज हम इस वीडियो में देखेंगे एक हज़ार क्वेश्चन सीरीज़ का पार्ट सिक्स, जिसके तहत हम देखेंगे 501 से 600 तक के इम्पोर्टेंट हंड्रेड क्वेश्चंस, जो कि आपके सभी एग्ज़ाम्स में आने के फुल चांसेस हैं। दोस्तों ये वो क्वेश्चन हैं जो कि बहुत सारे एग्ज़ाम्स में रिपीटेड भी हो चुके हैं और आगे भी रिपीट होने के फुल चांस हैं, क्योंकि दोस्तों हर एग्ज़ाम में पूरे नए क्वेश्चंस नहीं आते, कुछ क्वेश्चंस रिपीटेड भी होकर आते हैं। उनमें से यही क्वेश्चन है जो कि आपके एग्ज़ाम में आने के चांस हैं। तो दोस्तों आपको कोई भी क्वेश्चन इग्नोर नहीं करना है, आपको सभी क्वेश्चंस बड़े ध्यान से देखना है और उनको समझना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आपके इंपॉर्टेंट हंड्रेड क्वेश्चंस। और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आपका पहला क्वेश्चन है, अर्जुन पुरस्कार किस वर्ष से शुरू हुए? आपको बताना है कि अर्जुन पुरस्कार जो वितरण किए जाते हैं उसकी शुरुआत कब हुई है। तो दोस्तों इसका आपका जो आंसर है वह है उन्नीस सौ इकसठ। इसके तहत दोस्तों पाँच लाख पाँच लाख की राशि प्रदान की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की मानक समय रेखा कौन सी है? आपको बताना है भारत की मानक समय रेखा कौन सी है। तो इसका आंसर आपका साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर, जो कि इलाहाबाद से होकर गुजरती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैग्सेसे पुरस्कार पाने वाले पहले भारतीय कौन थे? दोस्तों मैग्सेसे पुरस्कार पाने वाले पहले भारतीय कौन थे? तो आंसर आपका विनोबा भावे। दोस्तों नाम याद रखना है, इंपॉर्टेंट नाम है ये विनोबा भावे, इन्हीं को मिला था मैग्सेसे पुरस्कार। दोस्तों रेमन मैग्सेसे को एशिया का नोबेल पुरस्कार भी बोलते हैं, जो कि फिलीपींस गवर्नमेंट के द्वारा दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, नेक्स्ट है, मोनालिसा किसकी विश्वविख्यात पेंटिंग है? आपको याद रखना है कि मोनालिसा किसकी विश्वविख्यात पेंटिंग है। तो आंसर है आपका लियोनार्डो दा विंची। दोस्तों लियोनार्डो दा विंची की है मोनालिसा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, स्वांग किस राज्य की लोकनृत्य कला है? तो यहाँ पे जो आपका आंसर है वह है हरियाणा। स्वांग हरियाणा का लोकनृत्य कला है। नेक्स्ट है, भारत में कितने उच्च न्यायालय हैं? तो दोस्तों भारत में पच्चीस उच्च न्यायालय है, जो लास्ट बना हुआ है अमरावती में बना है। नेक्स्ट है, कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका फैसला कौन करता है? तो दोस्तों कोई विधेयक धन विधेयक है अथवा नहीं है, इसका फैसला लोकसभा अध्यक्ष के द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट है, अंतिम मुगल सम्राट कौन था? तो दोस्तों अंतिम मुगल सम्राट बहादुर शाह जफर द्वितीय था, जिसको कि अठारह सौ सत्तावन क्रांति में रंगून भेज दिया गया था। रंगून यानी कि म्यांमार, और वहाँ पर इसकी अठारह सौ बासठ में मृत्यु हो गई थी और यही अंतिम मुगल सम्राट था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तंबाकू पर पूरी तरह प्रतिबंध लगाने वाला विश्व का पहला देश कौन है? तो तंबाकू पर पूरी तरह प्रतिबंध लगाने वाला विश्व का पहला देश है भूटान। आपको याद रखना है भूटान। नेक्स्ट है, गोदान किसकी रचना है? तो दोस्तों गोदान मुंशी प्रेमचंद की रचना है। यह इनके द्वारा लिखित एक प्रमुख काव्य है। दोस्तों नेक्स्ट है, स्वाइन फ्लू बीमारी किस विषाणु से फैलती है? आपको बताना है स्वाइन फ्लू बीमारी किस विषाणु से फैलती है। तो आंसर है आपका एच वन एन वन। दोस्तों यह इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसको आप I am P के रूप में रखिए। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय मतदाता दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों आंसर आपका 25 जनवरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत स-, भारत सरकार का संवैधानिक मुखिया कौन होता है? आपको बताना है कि भारत सरकार का संवैधानिक मुखिया कौन होता है। तो आंसर है आपका राष्ट्रपति। दोस्तों राष्ट्रपति होता है भारत सरकार का संवैधानिक मुखिया और इसी के नाम पर ही जितने भी दूसरे देशों के साथ बंध यानी कि अनुबंध जोड़े जाते हैं या फिर उनसे जो संधियां की जाती हैं वह राष्ट्रपति के नाम पर ही की जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस संविधान संशोधन द्वारा मौलिक कर्तव्यों को संविधान में जोड़ा गया था? तो आंसर है आपका बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 में। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, नमक कानून को तोड़ने के लिए महात्मा गांधी ने कौन सा आंदोलन शुरू किया था? तो आंसर है आपका सविनय अवज्ञा आंदोलन, जो कि 1930 में शुरू किया गया था। नेक्स्ट है, उपराष्ट्रपति का चुनाव कौन करता है? दोस्तों क्वेश्चन आपका, उपराष्ट्रपति का चुनाव कौन करता है? तो इसका जो आंसर आपका वह है संसद के सदस्य। संसद सदस्यों के द्वारा ही उपराष्ट्रपति का चुनाव किया जाता है। दोस्तों नेक्स्ट है, विजय स्तंभ कहाँ स्थित है? विजय स्तंभ कहाँ स्थित है? तो आपका आंसर है चित्तौड़गढ़ में। दोस्तों चित्तौड़गढ़ में स्थित है विजय स्तंभ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व का सबसे लंबा 9438 किलोमीटर रेल मार्ग ट्रांस साइबेरिया जो कि रूस में आता है, किन दो शहरों को जोड़ता है? आपको बताना है कि जो विश्व का सबसे लंबा रेल मार्ग ट्रांस साइबेरिया रूस है वो किन दो शहरों को जोड़ता है? तो आंसर है सेंट पीटर्सबर्ग से व्लादिवोस्टक को। दोस्तों सेंट पीटर पीटर्सबर्ग से व्लादिवोस्टक को जोड़ता है विश्व का सबसे लंबा रेल मार्ग, जिसकी लंबाई कितनी है? 9438। ये आपको लंबाई याद रखनी है, पूछी जा सकती है। नेक्स्ट है, अमरकंटक किस नदी का उद्गम स्थल है? आपको बताना है कि अमरकंटक किस नदी का उद्गम स्थल है। तो यहाँ पे जो आपका आंसर है वह है नर्मदा। मध्य प्रदेश की और गुजरात की जीवन रेखा कही जाती है नर्मदा नदी। नेक्स्ट है, भारत में जिप्सम का सर्वाधिक उत्पादन किस राज्य में होता है? दोस्तों जिप्सम आपको याद रखना है, जिप्सम का उत्पादन सर्वाधिक किस राज्य में होता है? तो वह होता है आपका राजस्थान में। राजस्थान में होता है जिप्सम का। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, अंग्रेजी, दोस्तों अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारत में पहला कारखाना कहाँ लगाया? आपका क्वेश्चन है कि अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारत में पहला कारखाना कहाँ लगाया था? तो आंसर आपका सूरत, गुजरात में। दोस्तों British East India Company B I E C ने अपना जो पहला कारखाना लगाया था वह लगाया था सूरत, जो कि है गुजरात में। नेक्स्ट है, आईने अकबरी पुस्तक किसने लिखी है? तो आंसर आपका अबुल फजल ने। आईने अकबरी लिखी है अबुल फजल ने। नेक्स्ट है, बुली शब्द किस खेल में प्रयुक्त होता है? दोस्तों बुली शब्द किस खेल में प्रयुक्त होता है? तो आंसर है आपका हॉकी में। हॉकी में प्रयुक्त होता है दोस्तों बुली खेल। नेक्स्ट है, उड़न परी, उड़न परी किसे पुकारा जाता है या फिर उड़न परी किस खिलाड़ी का उपनाम है? तो वह है आपकी पीटी उषा, जो कि हैं एक रनर। नेक्स्ट है, झीलों की नगरी कौन सा शहर कहलाता है? दोस्तों ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, ये मेरे एग्ज़ाम में आया था, जब मैंने एग्ज़ाम दिया था तो मेरे एग्ज़ाम में आया चुका है। तो झीलों की नगरी कौन सा शहर कहलाता है? तो आंसर आपका उदयपुर, उदयपुर कहलाता है। नेक्स्ट है, आर्य समाज की स्थापना कब और कहाँ की गई थी? तो दोस्तों आर्य समाज की स्थापना मुंबई में 1875 में की गई थी। आर्य समाज की स्थापना मुंबई में 1875 में की गई थी। नेक्स्ट है, सबसे प्राचीन वेद कौन सा है? तो दोस्तों सबसे प्राचीन वेद है आपका ऋग्वेद। दोस्तों चार वेद होते हैं, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद। सबसे पहला वेद है ऋग्वेद और सबसे बाद का वेद कहलाता है अथर्ववेद। नेक्स्ट है, शिक्षा दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों यह मनाया जाता है आपका 11 नवंबर को। दोस्तों विश्व शिक्षक दिवस मनाया जाता है 11 नवंबर को। और जो भारत में मनाया जाता है किनके, किसके जन्म दिवस को शिक्षक दिवस के रूप में मनाते हैं? तो आंसर है आपका भारत के पहले शिक्षा मंत्री मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के जन्मदिन को। दोस्तों मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के जन्मदिन को मनाया जाता है शिक्षक दिवस के रूप में, शिक्षा दिवस, सॉरी शिक्षा दिवस के रूप में। नेक्स्ट है, भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? दोस्तों भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? तो आंसर है आपका ट्रॉम्बे, मुंबई में, जिसको दोस्तों आप बी ए आर सी बार्क भी आप पढ़ सकते हैं, Bhabha atomic research centre. Next है, सन 1928 के बारदोली आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? तो दोस्तों यहाँ पे इसका नेतृत्व किया था सरदार वल्लभ भाई पटेल ने। दोस्तों इससे क्वेश्चन बनता है कि बारदोली की महिलाओं ने ही सरदार वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि दी थी। नेक्स्ट है, खालसा पंथ की स्थापना किसने की थी? तो खालसा पंथ की स्थापना की थी गुरु गोविंद सिंह ने।
नेक्स्ट है, मुगल वंश की स्थापना किसने की थी? तो दोस्तों मुगल वंश की स्थापना की थी बाबर ने 1526 में। पानीपत के प्रथम युद्ध में इब्राहिम लोदी, जो कि है लोदी वंश के अंतिम शासक को हरा करके मुगल वंश की स्थापना की थी। नेक्स्ट है, भारत की पहली महिला आईपीएस अधिकारी कौन थी? दोस्तों भारत की जो पहली महिला आईपीएस अधिकारी हैं वह हैं किरण बेदी। नेक्स्ट है, कथक किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? तो दोस्तों कथक उत्तर प्रदेश का शास्त्रीय नृत्य है और आपको यह उत्तर भारत भी कई जगह देखने को मिलेगा। तो आपको याद रखना है कि उत्तर प्रदेश और उत्तर भारत में दोनों आपको याद रखना है। नेक्स्ट है, टीपू सुल्तान की राजधानी कौन सी थी? तो दोस्तों जो टीपू सुल्तान की राजधानी थी वह थी श्रीरंगपट्टनम। दोस्तों इनके युद्ध में श्रीरंगपट्टनम की संधि बहुत फेमस थी, आपको याद रखना है वहीं से। नेक्स्ट है, चाइना मैन शब्द किस खेल में प्रयुक्त होता है? तो चाइना मैन दोस्तों क्रिकेट में प्रयुक्त होता है। दोस्तों कुलदीप यादव जो कि इंडियन बॉलर है, स्पिन बॉलर हैं, उनको बोला जाता है चाइना मैन क्योंकि वह बॉल करते हैं उस टाइप से। नेक्स्ट है, सबसे कठोरतम पदार्थ कौन सा है? तो दोस्तों सबसे कठोरतम पदार्थ है हीरा। नेक्स्ट है, डायनामाइट का आविष्कार किसने किया था? तो आंसर है अल्फ्रेड नोबल ने। दोस्तों अल्फ्रेड नोबल के नाम पर ही नोबेल पुरस्कार को प्रदान किया जाता है, जिसकी शुरुआत हुई थी 1901 में। नोबेल पुरस्कार की शुरुआत 1901 में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिस्मिल्लाह खान का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? तो इसका आंसर है जो दोस्तों वह है शहनाई। बिस्मिल्लाह खान का संबंध शहनाई से है। नेक्स्ट है, ऑस्कर पुरस्कार का संबंध किस क्षेत्र से है? तो ऑस्कर पुरस्कार का संबंध जो है वह है आपके फिल्म जगत से, फिल्म क्षेत्र से। नेक्स्ट है, एड्स का विस्तार रूप क्या होगा? दोस्तों एड्स का फुल फॉर्म पूछा गया आपसे, तो इसका जो आंसर है वह है एक्वायर्ड इम्यून डेफिशिएंसी सिंड्रोम। ये आपसे पूछा जा सकता है, आपको ये पूरा नाम, पूरा फुल फॉर्म याद करना है। जलियांवाला बाग में गोलीबारी का आदेश किस जनरल ने दिया था? दोस्तों इसका जो आंसर है आपका वह है माइकल ओडायर। माइकल ओडायर ने दिया था गोलीबारी का आदेश। नेक्स्ट है, पटना का प्राचीन नाम क्या था? तो दोस्तों पटना का प्राचीन नाम था पाटलिपुत्र, और पाटलिपुत्र को किसने बसाया था? तो यह बसाया था उदयन ने। दोस्तों यह हर्यक वंश का शासक था उदयन। नेक्स्ट है, दिल्ली में लाल किला किसने बनवाया था? तो जो लाल किला बनवाया था वह बनवाया था मुगल बादशाह शाहजहाँ ने।
और इन्होंने ही आगरा में जो ताजमहल बनवाया है अपनी बेगम मुमताज़ के लिए। नेक्स्ट है, नेताजी सुभाष राष्ट्रीय खेल संस्थान कहाँ स्थित है? यह इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि बहुत कंफ्यूज करता है। तो देखिए, नेताजी सुभाष राष्ट्रीय खेल संस्थान कहाँ स्थित है? यह आपका पटियाला में। आपको इसको आईएमपी के रूप में रखना है, यह बहुत पूछा जाता है और कंफ्यूजिंग भी है। नेक्स्ट है, आगा खां कप किस खेल से संबंधित है? तो दोस्तों आगा खां कप हॉकी से संबंधित है, हॉकी से संबंधित है आगा खां। नेक्स्ट है, बांदीपुर अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? दोस्तों बांदीपुर अभ्यारण्य कर्नाटक राज्य में स्थित है, तो आपको याद रखना है कर्नाटक राज्य। नेक्स्ट है, भाप का इंजन, भाप इंजन का आविष्कार किसने किया था? तो यहाँ पे जो आपका राइट आंसर है वह है जेम्स वॉट ने। जेम्स वॉट ने किया था भाप इंजन का आविष्कार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट है, रेडियो का आविष्कार किसने किया? दोस्तों रेडियो का आविष्कार किसने किया आपको बताना है। तो इसका जो आंसर है आपका वह है इटली निवासी मार्कोनी ने। रेडियो का आविष्कार मार्कोनी ने किया था। नेक्स्ट है, किस भारतीय राज्य की राजभाषा अंग्रेजी है? तो दोस्तों यहाँ पे जो आपका राइट आंसर है वह है नागालैंड में। नागालैंड में राजभाषा है जो वह अंग्रेजी है। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन था? तो दोस्तों इसका आंसर है बदरुद्दीन तैयब जी। दोस्तों भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के जो प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष थे वह थे बदरुद्दीन तैयब जी और राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी 1885 में, ए ओ ह्यूम ने की थी और इसका जो प्रथम अध्यक्ष थे वह थे डब्ल्यू सी बनर्जी। और दोस्तों इसकी जो प्रथम महिला अध्यक्ष थी वह थी एनी बेसेंट और जो प्रथम महिला, भारतीय प्रथम महिला जो थी वह थी सरोजिनी नायडू। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत के प्रथम गृह मंत्री कौन थे? तो इसका आंसर आपका सरदार वल्लभ भाई पटेल। नेक्स्ट है, संसार की प्रथम महिला प्रधानमंत्री कौन थी, कौन है? तो दोस्तों इसका नाम है आपका श्रीमाओ भंडार नायके। दोस्तों यह श्रीलंका देश की थी, आपको याद रखना है श्रीलंका देश की थी प्रथम महिला प्रधानमंत्री। नेक्स्ट है, हड़प्पा की सभ्यता किस युग से संबंधित है? दोस्तों हड़प्पा की सभ्यता किस युग से संबंधित है? तो यह है आपका कांस्य युग से। दोस्तों कांस्य युग से ही संबंधित है हड़प्पा की सभ्यता। नेक्स्ट है, दीन इलाही धर्म किस मुगल शासक ने चलाया था? तो दोस्तों दीन इलाही धर्म मुगल शासक अकबर के द्वारा चलाया गया था, अकबर। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है, उगते और डूबते समय सूर्य लाल प्रतीत क्यों होता है? आपको बताना है कि सूर्य उगते और डूबते समय लाल प्रतीत क्यों होता है? तो आंसर है क्योंकि लाल रंग का प्रकीर्णन सबसे कम होता है। दोस्तों आपको याद रखना है कि लाल रंग का प्रकीर्णन सबसे कम होता है और इसी की वजह से ही उगते और डूबते समय सूर्य लाल प्रतीत होता है। नेक्स्ट है, इंद्रधनुष में कितने रंग हैं? तो दोस्तों इंद्रधनुष में सात रंग होते हैं। बेजानी हैप्पी नाला। दोस्तों बेजानी एक ये ट्रिक है हैप्पी नाला, जो कि आप लोग को पता होगी, हम लोग बहुत पहले ही पढ़ चुके हैं। बेजानी हैप्पी नाला। दोस्तों नेक्स्ट है, बेजानी से आता है दोस्तों बैगनी, जामुनी, फिर नीला, हैप्पी से हरा, पी से पीला, ना से नारंगी और ला से लाल। नेक्स्ट है, भूस्थिर उपग्रह की पृथ्वी से ऊंचाई कितनी होती है? तो आंसर आपका छत्तीस हज़ार किलोमीटर। दोस्तों छत्तीस हज़ार किलोमीटर होती है भूस्थिर उपग्रह की ऊंचाई पृथ्वी से। नेक्स्ट है, चेचक के टीके की खोज किसने की थी? तो आंसर आपका एडवर्ड जेनर ने की थी चेचक के टीके की खोज। नेक्स्ट है, रेबीज के टीके की खोज किसने की थी दोस्तों? तो इसको खोज की थी लुई पास्चर ने। लुई की लुई पास्चर ने ही की थी रेबीज के टीके की खोज। नेक्स्ट है, दूध से दही किस जीवाणु के कारण बनता है? तो इसका आंसर आपका लैक्टोबैसिलस। दोस्तों यहाँ पे लैक्टो होगा, लैक्टोबैसिलस। लैक्टोबैसिलस के कारण ही जो जीवाणु के कारण है दूध से दही बनता है। नेक्स्ट है, पराश्रव्य तरंगों की आवृत्ति कितनी होती है? आपको बताना है कि पराश्रव्य तरंगों की आवृत्ति कितनी होती है। तो आंसर आपका बीस हज़ार हर्ट्ज से अधिक। दोस्तों जो इंसान सुनने योग्य होती है, जो हर्ट्ज होती है वह होती है बीस हर्ट्ज से बीस हज़ार हर्ट्ज तक, और उसके जो ऊपर की होती है वह कहलाती है पराश्रव्य तरंगों की आवृत्ति। नेक्स्ट है, परमाणु बम किस सिद्धांत पर काम करता है? तो यह करता है नाभिकीय विखंडन पर। और दोस्तों यदि आपसे पूछा जाता कि हाइड्रोजन बम किस सिद्धांत पर कार्य करता है, तो वह करता है नाभिकीय संलयन। तो यहाँ पे आपको सिर्फ याद रखना दोनों। नेक्स्ट है, विद्युत धारा की इकाई कौन सी है? तो आंसर आपका एम्पियर। एम्पियर है दोस्तों विद्युत धारा की इकाई। नेक्स्ट है, हृदय की धड़कन को नियंत्रित करने के लिए कौन सा खनिज आवश्यक है? तो दोस्तों हृदय की धड़कन को नियंत्रित करने के लिए पोटेशियम, पोटेशियम आवश्यक है। नेक्स्ट है, पेनिसिलिन की खोज किसने की थी? तो दोस्तों पेनिसिलिन की खोज की थी अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने। नेक्स्ट है, मलेरिया की दवा कुनिन किस पौधे से प्राप्त होती है? तो दोस्तों सिनकोना नामक पौधे से प्राप्त होती है मलेरिया की दवा कुनिन। नेक्स्ट है, संसार का सबसे बड़ा फूल कौन सा है? तो आंसर है आपका रेफ्लेसिया। रेफ्लेसिया है दोस्तों सबसे बड़ा फूल। नेक्स्ट है, सबसे बड़ा जीवित पक्षी कौन सा है? दोस्तों सबसे बड़ा जीवित पक्षी कौन सा है? तो आंसर है आपका शुतुरमुर्ग। और शुतुरमुर्ग की ही सबसे बड़ी कोशिका भी होती है।
शुतुरमुर्ग के अंडे की। नेक्स्ट है, संसार में सबसे छोटा पक्षी कौन सा है? तो आंसर है आपका हमिंग बर्ड। दोस्तों सबसे छोटा पक्षी है हमिंग बर्ड और सबसे बड़ा पक्षी है शुतुरमुर्ग। नेक्स्ट है, मनुष्य ने सबसे पहले किस जंतु को पालतू बनाया था? तो आंसर है कुत्ता। कुत्ता को सबसे पहले पालतू बनाया था मनुष्य ने। नेक्स्ट है, अंतरिक्ष यात्री को बाहर आकाश कैसा दिखाई देता है? अंतरिक्ष यात्री को बाहर का जो आकाश होता है वह कैसा दिखाई देता है? तो आंसर है काला। नेक्स्ट है, एटीएम का पूर्ण विस्तार क्या होगा? दोस्तों एटीएम का पूर्ण विस्तार क्या होगा? तो आंसर है ऑटोमेटेड टेलर मशीन। दोस्तों ऑटोमेटेड टेलर मशीन है एटीएम का फुल फॉर्म। नेक्स्ट है, संसद का संयुक्त अधिवेशन कौन बुलाता है? तो दोस्तों इसका आंसर है राष्ट्रपति। दोस्तों राष्ट्रपति ही संसद का संयुक्त अधिवेशन बुलाता है, जिसमें लोकसभा और राज्यसभा को भी दोनों को एक साथ शामिल किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है एलबीडब्ल्यू। दोस्तों एलबीडब्ल्यू शब्द किस खेल से संबंधित है? तो आंसर है आपका क्रिकेट से। दोस्तों एलबीडब्ल्यू का फुल फॉर्म होता है leg before wicket. Leg before wicket आपको याद रखना है। नेक्स्ट है, वायुमंडल की कौन सी परत हमें सूर्य से आने वाली अल्ट्रावायलेट किरणों से बचाती है? तो आंसर है आपका ओजोन परत। दोस्तों ओजोन परत हमारे समताप मंडल में पाई जाती है। नेक्स्ट है, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह कहाँ है? तो आंसर इसका आपका अजमेर। अजमेर में है दोस्तों ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह। नेक्स्ट है, सम्राट अशोक ने किस युद्ध के बाद बौद्ध धर्म ग्रहण कर लिया था? तो दोस्तों इसका आंसर आपका कलिंग युद्ध के बाद। कलिंग दोस्तों यह वर्तमान में उड़ीसा वाला क्षेत्र है कलिंग। तो आपको याद रखना है, क्वेश्चन पूछा गया है कि कलिंग कौन सा क्षेत्र है वर्तमान का, तो वह है उड़ीसा। नेक्स्ट है, भारत का केंद्रीय बैंक कौन सा है? तो आंसर आपका भारत का केंद्रीय बैंक है भारतीय रिजर्व बैंक, जिसकी स्थापना हुई थी 1935 में और इसका जो राष्ट्रीयकरण किया गया था वह किया गया था उन्नीस सौ उनचास में, वन नाइन फोर नाइन। नेक्स्ट है, सालार जंग म्यूजियम कहाँ है? तो आंसर आपका दोस्तों सालार जंग म्यूजियम है आपका हैदराबाद में। हैदराबाद में ही चार मीनार है जिसका जिसका निर्माण करवाया था कुली कुतुब शाह ने। नेक्स्ट है, भारत में सबसे लंबे समय तक मुख्यमंत्री कौन रहा है? तो दोस्तों भारत में लंबे समय तक मुख्यमंत्री रहा है दोस्तों इस इनका जो भी चेंज हो गए थे अब हो गए हैं पवन चामलिंग। दोस्तों पवन चामलिंग सबसे लंबे समय तक मुख्यमंत्री रहे हैं। नेक्स्ट है, संसार की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो आंसर है आपका नील नदी। संसार की सबसे लंबी नदी है नील नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, किस तापमान पर सेल्सियस और फ़ारेनहाइट तापमान बराबर होते हैं? ये दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसको आप आईएमपी के रूप में रखिएगा। किस तापमान पर सेल्सियस और फ़ारेनहाइट तापमान बराबर होते हैं? तो आंसर आपका माइनस चालीस डिग्री, माइनस चालीस डिग्री पर सेल्सियस एंड फ़ारेनहाइट दोनों बराबर होते हैं। नेक्स्ट है, कांसा किसकी मिश्र धातु है? दोस्तों कांसा किसकी मिश्र धातु है? तो तांबा और टिन की। दोस्तों तांबा और टिन की मिश्र धातु है कांसा, जो सिंधु घाटी शब्द में दोस्तों सिंधु घाटी सभ्यता में कांस्य युगीन सभ्यता बोलते हैं, क्योंकि उसमें तांबा और टिन का मिश्रण का उपयोग किया जाता था। नेक्स्ट है, दिलीप ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? तो आंसर आपका दिलीप ट्रॉफी का संबंध है क्रिकेट से। नेक्स्ट है, एलपीजी का पूर्ण विस्तार क्या होगा? तो दोस्तों एलपीजी का पूर्ण विस्तार होता है liquid premium liquid petroleum gas. दोस्तों लिक्विड पेट्रोलियम गैस। नेक्स्ट है, गीता रहस्य पुस्तक किसने लिखी है? तो दोस्तों आंसर आपका गीता रहस्य पुस्तक बाल गंगाधर तिलक ने लिखी है। नेक्स्ट है, राज्यसभा के कितने सदस्यों को हर दो वर्ष बाद चुनाव करवाना होता है? तो आंसर आपका एक तिहाई, क्योंकि हर दो वर्ष बाद इसके एक तिहाई सदस्य इस्तीफा दे देते हैं। नेक्स्ट है, अमेरिकी राष्ट्रपति का कार्यकाल किसने कितने वर्ष का होता है? तो आंसर है चार वर्ष, जो अभी हाल ही में डोनाल्ड ट्रंप हैं। नेक्स्ट है, अयोध्या किस नदी के किनारे है? तो दोस्तों अयोध्या है सरयू नदी के किनारे। नेक्स्ट है, जयपुर की स्थापना किसने की थी दोस्तों? तो जयपुर की स्थापना की थी आमेर के राजा सवाई जयसिंह ने। यह इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि पूछा जाता है, सवाई जयसिंह। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान में पहला संशोधन कब किया गया था? तो आंसर है उन्नीस सौ इक्यावन, नाइनटीन फिफ्टी वन में किया गया था पहला संविधान संशोधन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डूरंड कप किस खेल से संबंधित है? दोस्तों आपको बताना है कि डूरंड कप किस खेल से संबंधित है। तो आंसर आपका फुटबॉल। दोस्तों फुटबॉल से संबंधित है डूरंड कप। नेक्स्ट है, सन 1907 में शुरू किया गया साहित्य का नोबेल पुरस्कार किसे दिया गया? तो दोस्तों 1907 में शुरू किया गया साहित्य का नोबेल पुरस्कार रुडयार्ड किपलिंग को दिया गया था, रुडयार्ड किपलिंग। नेक्स्ट है, किसके शासनकाल में मोरक्को का यात्री इब्न बतूता भारत आया था? तो दोस्तों यह था मोहम्मद बिन तुगलक, जिनका उपनाम था जूना खान। दोस्तों इसके बारे में हमने एक अलग से वीडियो बना रखा है, आप जाके हमारे प्लेलिस्ट में दिल्ली सल्तनत में आप देखेंगे तुगलक वंश, वहाँ पे आपको मोहम्मद बिन तुगलक मिल जाएगा। नेक्स्ट है, भारत के पहले कानून मंत्री कौन थे? तो आंसर आपका डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। नेक्स्ट है, अभिज्ञान शकुंतलम के लेखक कौन थे? तो दोस्तों आंसर आपका कालिदास। कालिदास के द्वारा लिखी गई है अभिज्ञान शकुंतलम। नेक्स्ट है, श्रमिक दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों श्रमिक दिवस अभी हाल ही मनाया गया एक मई को, वर्ल्ड लेबर डे। नेक्स्ट है, उड़ीसी किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? तो आंसर आपका उड़ीसा। जो उड़ीसी है उड़ीसा का शास्त्रीय नृत्य है। तो दोस्तों ये रहे आपके आज के हंड्रेड क्वेश्चन। आई होप आपने इनको अच्छे से ध्यान से पढ़ा होगा, तो आपको आने वाले टाइम पे बहुत इंपॉर्टेंट काम देंगे ये सब। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद एंड ख्याल रखिएगा।